तो आज के इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ, कुछ लोग कमेंट कर रहे हैं कि कोरोना का report एक महीने में दो बार भेजा जाता है, तो एक महीने में दो बार कैसे भेजें? एक बार तो भेजना आसान है, मतलब एक बार मैं भेज लेता हूँ, लेकिन दूसरी बार कैसे भेजें एक ही महीने में, मुझे समझ में नहीं आ रहा है। तो वीडियो के साथ लास्ट तक बने रहना, क्योंकि इसमें मैं बताऊंगा कि एक महीने में दो बार कोरोना का report किस तरीके से भेज सकते हैं। अगर जिनको पता है तो वो वीडियो को छोड़ करके जा सकते हैं। ये सिर्फ उन लोगों के लिए जिनको नहीं पता कि दो बार कोरोना का report एक महीने में कैसे भेजें।
तो सबसे पहले आपको अपने Ashwin app में आ जाना है। Ashwin app में आने के बाद Ashwin app को आपको ओपन करना है। उसके बाद देखिए यहाँ पे एक ऑप्शन नीचे दिया है कोविड टीकाकरण कार्यक्रम, तो इस पर क्लिक मारना है। इस पर क्लिक मारने के बाद वित्तीय वर्ष ऑटोमेटिक सेलेक्ट किया हुआ रहता है, आपको वित्तीय महीना में क्लिक मारना है और यहाँ से वो माह सेलेक्ट कर लेना है जिस माह का आप report भेजना चाहते हैं दो बार। तो मैं दिसंबर सेलेक्ट कर लेता हूँ। अब report भेजने के लिए देखिए यहाँ प्लस का निशान दिया हुआ है, इस पर आपको क्लिक मारना है। क्लिक मारने के बाद देखिए कुछ ऑप्शन पहले से ऑटोमेटिक फिल किया हुआ है। डायरेक्ट आपको सेवा पूर्ण की तिथि के कैलेंडर पर क्लिक मारना है। यहाँ से आपको वो डेट सेलेक्ट कर लेना है जो पहला टीकाकरण हुआ था एक महीने में। तो मैं चार तारीख सेलेक्ट करके ओके कर देता हूँ। पंजी का नाम भी ऑटोमेटिक सेलेक्ट किया हुआ है। डायरेक्ट आपको खंड में क्लिक मारना है, यहाँ से एक नंबर सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद पंजी का दिनांक या तिथि में क्लिक मारना है, यहाँ से भी चार तारीख आपको सेलेक्ट कर लेना है। मतलब यहाँ मैं चार तारीख सेलेक्ट कर रहा हूँ अपने हिसाब से, आपको अपने हिसाब से सेलेक्ट करना है जिस दिन आपका टीकाकरण पहला वाला हुआ है। उसके बाद नीचे दिया अभियुक्ति रिमार्क, इसको खाली छोड़ देना, कुछ भी नहीं करना। उसका सेव करे पे क्लिक मारना है। तो देखिए लिखा हुआ आ रहा है डेटा सफलतापूर्वक अपलोड हो गया, आपको ओके कर देना है। तो ये एक का report मैं भेज चुका हूँ। अब मुझे दूसरे का report भेजना है, वही दिसंबर माह में। मतलब आप जिस महीना में भेजना चाहते हो उस महीने को सिलेक्ट करना है। मैं दिसंबर का भेज रहा हूँ इसलिए मैं दिसंबर बोल रहा हूँ। अब पहला भेजने के बाद फिर से प्लस के निशान पे आपको क्लिक मारना है। देखिए फिर से कुछ ऑप्शन पहले से ऑटोमेटिक फिल किया हुआ है। उसके बाद आपको सेवा पूर्ण की तिथि पे क्लिक मारना है। उसके बाद दूसरा वाला टीकाकरण जब हुआ था उस दिन का यहाँ पे सिलेक्ट करना है डेट। तो मैं यहाँ से सोलह तारीख सेलेक्ट कर लेता हूँ, ओके कर देता हूँ। उसके बाद पंजी का कोड ऑटोमेटिक सेलेक्ट किया हुआ है। उसके बाद खंड में क्लिक मारना है, यहाँ से मैं एक नंबर सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद पंजी का दिनांक के कैलेंडर पे क्लिक मारता हूँ, यहाँ से मैं सोलह तारीख सेलेक्ट करके ओके मार देता हूँ। उसके बाद अभियुक्ति रिमार्क खाली छोड़ देना है। उसके बाद सेव करे पे क्लिक मारना है। तो देखिए फिर से एक नोटिफिकेशन आ गया, डेटा सफलतापूर्वक अपलोड हो गया, ओके कर देना है। तो इस तरीके से आप दो बार एक महीने में कोरोना का report भेज सकते हैं, मतलब कोरोना टीकाकरण का। तो ये बहुत ही आसान सा तरीका है, अब आप समझ गए होंगे। अगर आपको कोई दिक्कत होती है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, आपकी पूरी पूरी मदद की जाएगी। तो आज के लिए बस इतना ही।